अगर आपके पास भी this phone number can not be used for verification कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो आप इसको कैसे फ़िक्स कर सकते हैं? इसको फ़िक्स करने के लिए आपने वीडियो को ध्यान से देखना है ताकि आपका कोई भी स्टेप स्किप ना हो और आपको आसानी से समझ आ सके। ये मसला हमारे पास उस वक्त आता है जब हम अपना न्यू ईमेल अकाउंट क्रिएट कर रहे होते हैं और उसमें हम अपना फ़ोन नंबर वेरीफाई करने के लिए अपना नंबर इंटर करते हैं और जैसे ही नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास ये मसला आ जाता है। मैंने यहाँ पे अपने डिफरेंट नंबर टाइप किए हैं, लेकिन हर बार नया नंबर एंटर करने के बाद यही प्रॉब्लम आ रही थी। फिर मैंने अपनी डिवाइसेस को चेंज करके देखा है तो अपने मोबाइल फ़ोन को चेंज करने के बाद फिर से यही मसला आ रहा था। तो तब मैंने थोड़ी रिसर्च की तो मुझे समझ आया कि ना तो आपकी डिवाइस में ये मसला है और ना ही आप जो नंबर इस्तेमाल करें उसमें कोई मसला है। ये असल में गूगल की तरफ से एक इशू आ रहा है जिसको जल्दी फ़िक्स कर दिया जाएगा। बस आपने थोड़ा सा वेट करना है, तब तक आप अपना कोई पुराना ईमेल यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास मौजूद है तो। ये गूगल की तरफ से एक इशू है जिसको गूगल खुद ही फ़िक्स कर देगा। तो आपने बस थोड़ा सा वेट करना है जब तक ये मसला फ़िक्स नहीं हो जाता।